जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 12.2 का क्वेश्चन नंबर तेरह। इसमें बोला गया है, दी हुई आकृति में बताए अनुसार एक वर्तुलाकार मेज पर छः तरह का एक आवरण, छः तरह का मतलब एक कवर जो है वो डाला हुआ है, ठीक है। ये वर्तुल है, ठीक है, और इस पर छः तरह का एक मतलब जो कवर है वो डाला हुआ है। अगर कवर से त्रिज्या 28 सेंटीमीटर है, मीन्स ये हमारी त्रिज्या है, ओके, ये हमें दी गई है 28, तो 0.35 प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से डिज़ाइन बनाने का खर्च, ठीक है। अब हमें डिज़ाइन बनाने का खर्च फाइंड करना है, तो सबसे पहले हम डिज़ाइन वाला एरिया यहाँ पर फाइंड करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे वृत्त की त्रिज्या हमारी है 28, जो कि हमें यहाँ पर गिवन है 28 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले जो ये पूरा वृत्त है, ठीक है, हम निकालेंगे यहाँ पर वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर। तो पाई का मतलब बाईस बटे सात, आर हमें यहाँ पर दिया गया है 28 गुणा 28, काट देंगे सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस, तो यहाँ पर बचा बाईस गुणा चार गुणा अट्ठाईस, ओके। अब पहले बाईस को करेंगे चार से गुणा तो आ जाएगा अट्ठासी, अभी अट्ठाईस बचा हुआ है। अब अट्ठासी को अट्ठाईस से गुणा करेंगे तो आंसर आएगा टू फोर सिक्स फोर। ये हमारा हो गया वृत्त का क्षेत्रफल, क्योंकि बाहर वृत्त है, आउटसाइड में वृत्त है, इसलिए पहले हमें वृत्त का क्षेत्रफल यहाँ पर फाइंड करना होगा, ठीक है। अब ये जो आकृति है अंदर, ये एक नियमित षटकोण बनाती है। कैसे बनाती है इसको हम अगले पेज पर देखते हैं। देखो ये जो आकृति बताई है हमें, एक बार यहाँ से समझ लेते हैं। ये जो डिज़ाइन के अलावा जो आकृति है ये नियमित षटकोण है, ठीक है, इसे हम षटकोण बोलेंगे। ये देखिए ये षटकोण है, सभी हमने लाइनें डाल दी बिकॉज हमें 28 सेंटीमीटर की त्रिज्या दी हुई है, तो सभी त्रिज्या को हमने पॉइंट से मिला दिया। अब ये कितने हिस्से हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसे हम क्या बोलेंगे, नियमित षटकोण। और छः षटकोण हैं, ठीक है। और वो किस शेप के हैं, इसको हमने नाम दे दिया है A B C D E F, okay. समबाजू त्रिकोण, ये छः समबाजू त्रिकोण हैं। देखो ये सभी एक दूसरे के यहाँ पे इस निशान का मतलब है कि ये सभी बाजुएं बराबर हैं, यानी कि ये समबाजू त्रिकोण हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम करेंगे छः समबाजू त्रिकोण हैं, तो छः गुणा समबाजू त्रिकोण आप एक का निकाल के, एक समबाजू त्रिकोण का क्षेत्रफल निकाल के हम छः से गुणा कर रहे हैं तो समबाजू त्रिकोण P A B P A B का क्षेत्रफल, ठीक है, एक का निकाल के और छः से कर देंगे गुणा, क्योंकि यहाँ पे छः समबाजू त्रिकोण हैं, ओके। तो यहाँ पे हो गया आपका छः गुणा, अब समबाजू त्रिकोण का क्षेत्रफल होता है root three upon four A square, ठीक है। तो ये हो गया छः गुणा रूट थ्री की वैल्यू हमें बोला गया है वन पॉइंट सेवन लें, और ए यानी कि बाजू है हमारी, जिसे हम त्रिज्या भी कहते हैं, और यहाँ पर बाजू भी है, वो है अट्ठाईस गुणा अट्ठाईस, ओके। अब इसे सॉल्व करेंगे, छः गुणा चार एक कम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, तो यहाँ पर क्या बचा, छः गुणा एक पॉइंट सात गुणा सात गुणा अट्ठाईस, ओके। अब छः को यदि हम एक पॉइंट सात से गुणा करेंगे तो हमारा आंसर आएगा दस पॉइंट टू गुणा सात गुणा अट्ठाईस। अब दस पॉइंट टू को हम सात से गुणा करेंगे तो यहाँ आंसर आएगा इकहत्तर पॉइंट चार गुणा अट्ठाईस। टर्न बाय टर्न गुणा करेंगे, पहले छः को एक पॉइंट सात से किया दस पॉइंट टू आया, फिर दस पॉइंट टू को सेवन से किया तो इकहत्तर पॉइंट चार आया। अब इकहत्तर पॉइंट चार को अट्ठाईस से गुणा करेंगे तो आंसर आएगा one nine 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 point two, okay. तो ये हमारा आ गया जो षटकोण दिया गया है, जो टेबल क्लॉथ बिछाया गया है उसका क्षेत्रफल और वर्तुल का क्षेत्रफल यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल हमने पीछे निकाला था। तो अब जो प्रदेश में डिज़ाइन करा हुआ है, देखो अब जिस एरिया में डिज़ाइन किया हुआ है हम उसका क्षेत्रफल निकालेंगे कैसे, वृत्त के क्षेत्रफल में से षटकोण के क्षेत्रफल को कर देंगे माइनस, ओके। यहाँ पे कर देते हैं वृत्त का क्षेत्रफल माइनस षटकोण का क्षेत्रफल, ठीक है। तो बहुत इजी हो गया है सम। पहले हमने वृत्त का क्षेत्रफल निकाला, देखिए फिर हमने यहाँ से ये आकृति बना दी जो हो गई षटकोण, ठीक है। तो षटकोण में ये हो गए थे हमारे समबाजू, है ना, तो इसलिए हमने छः समबाजू का क्षेत्रफल निकाला और अब हम वृत्त के क्षेत्रफल में से इस एरिया को कर देंगे माइनस, ओके। तो वृत्त का क्षेत्रफल है हमारा two four six four minus षटकोण का क्षेत्रफल है one nine nine point two, यहाँ माइनस कर देंगे तो आंसर आएगा four six four point eight, okay. तो जो हमारा ये जो डिज़ाइन वाला एरिया है उसका क्षेत्रफल आ गया four six four point eight. अब इसमें बोला गया है यदि 0.35 प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से डिज़ाइन बनाने का खर्च फाइंड करना है, ठीक है? तो डिज़ाइन वाला एरिया कितना है? Four six four point eight. तो इसी का हम निकालेंगे कि खर्च कितना आ रहा है, क्योंकि डिज़ाइन तो इतने एरिया पे है ना, तो उसी का हम खर्च निकालेंगे, ठीक है? तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक सेंटीमीटर स्क्वायर डिज़ाइन का खर्च कितना दिया गया है हमें? ज़ीरो पॉइंट पैंतीस। ओके, तो हमारा एरिया कितना है डिज़ाइन वाला? Four six four point eight centimetre square design, ये डिज़ाइन की जगह यहाँ ऐसे लगा देंगे, डिज़ाइन का खर्च गुणा कर देंगे, ठीक है? Four six four point eight गुणा ज़ीरो पॉइंट पैंतीस, इन दोनों को गुणा करेंगे तो हमारा आंसर आएगा एक सौ बासठ पॉइंट सिक्स एट रुपये। ओके, तो जो डिज़ाइन वाला एरिया है उसको डिज़ाइन सॉरी डिज़ाइन वाला एरिया है उसको डिज़ाइन करने का खर्च हमारा आया है कितना? एक सौ बासठ पॉइंट अड़सठ रुपये। अब अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बहुत ही ईजी सम है। इसमें हमें बोला गया है आर बड़ी आर, कैपिटल आर से शो किया गया है, आर त्रिज्या वाले वर्तुल का वृत्तांश। तो देखिए इस तरह की कुछ आकृति होती है और यहाँ पे हमें थीटा दिया गया है पी डिग्री, तो यहाँ पे लिख देंगे P degree. Okay, P degree लिख देंगे यहाँ पर। और हमें क्या निकालना है? वृत्तांश का क्षेत्रफल। इन चारों में से कोई एक ऑप्शन होना चाहिए। तो वृत्तांश का क्षेत्रफल क्या होता है? थीटा बटे तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर. तो थीटा कितना है हमारे यहाँ पर? P upon three sixty into pi R. यहाँ पे हमें बड़े आर से शो करना है, मीन्स कैपिटल आर से। अब इन चारों में से कोई भी ऑप्शन हमारे समझ में नहीं आ रहा, इसलिए हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे दोनों तरफ कर देंगे दो से गुणा, Multiply multiply by two denominator denominator and numerator, ठीक है, न्यूमरेटर, डेनोमिनेटर और न्यूमरेटर को हम कर देंगे दो से गुणा। तो बहुत सिंपल है, ऊपर भी दो से गुणा, पहले इसको सीधी सीधी गुणा कर लेते हैं। पी एकम पी पाई आर स्क्वायर और नीचे तीन सौ साठ एकम तीन सौ साठ। अब ऊपर नीचे हम दो से कर रहे हैं गुणा, तो ये हो जाएगा Two P pi R square upon three sixty को दो से गुणा करेंगे तो आंसर आएगा सात सौ बीस, यानी कि जो डी ऑप्शन है वही हमारा आंसर है। इसे हम इस तरह भी लिख सकते हैं, पी बटे सात सौ बीस, ठीक है। पी अलग ही था ना पहले भी, यहाँ मैंने गुणा करने के लिए इसको साथ में कर दिया और गुणा टू पाई आर स्क्वायर, ऊपर भी दो से गुणा कर दिया और नीचे भी दो से गुणा कर दिया, तो हमारा ऑप्शन डी जो है वो आंसर है। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।